दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको facebook की news feed setting के बारे में बताने वाला हूँ। facebook पर अपनी news feed को कैसे कस्टमाइज़ करते हैं, Facebook news feed को अपने अकॉर्डिंग कैसे मैनेज करते हैं, अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो में आपको इसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते होंगे, Facebook news feed में हम जैसे जैसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं, अलग अलग यूज़र्स की पोस्ट हमारे सामने आती रहते हैं या फिर अलग अलग facebook ग्रुप्स और पेजेस में शेयर किए गए कंटेंट्स हमें दिखाई देते हैं। ऐसे में अगर आप किसी facebook यूज़र या फिर फ़ैन पेज को अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड कर देते हैं तो उनके द्वारा शेयर की गई पोस्ट आपको सबसे पहले या फिर सबसे टॉप में शो होगी। facebook में शेयर की गई किसी भी पोस्ट या फिर वीडियो के टॉप साइड में ये थ्री हॉरिजॉन्टल डॉट्स पर क्लिक करके आप उस पोस्ट या अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर सेव वीडियो ऑप्शन पर क्लिक करके आप पोस्ट में शेयर की गई वीडियो को अपनी सेव्ड लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और बाद में उसे कभी भी देख सकते हैं। इसके अलावा सेव करने के बाद यहाँ पर अनसेव का ऑप्शन आ जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप अपनी कलेक्शन से सेव्ड वीडियो को अनसेव भी कर सकते हैं। अगर एक फ़ोटो होगी तो यहाँ पर आपको सेव वीडियो की जगह पर सेव पोस्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। इसके बाद हाइड पोस्ट ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस पोस्ट को अपनी news feed से हाइड कर सकते हैं। रिपोर्ट पोस्ट ऑप्शन पर क्लिक करके किसी भी facebook पोस्ट को रिपोर्ट कर सकते हैं अगर उसमें किसी भी तरह का गलत या फिर इनअप्रोप्रिएट कंटेंट आपको दिखाई देता है तो। अब अगर आपने इस अकाउंट की किसी भी पोस्ट की नोटिफिकेशंस को ऑन नहीं किया होगा तो यहाँ पर आपको turn on notifications for this post का ऑप्शन दिखाई देगा, जिस पर क्लिक करके आप इस अकाउंट की नोटिफिकेशंस को ऑन कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इस अकाउंट की नोटिफिकेशंस को टर्न ऑन किया होगा तो यहाँ पर आपको टर्न ऑफ नोटिफिकेशंस का ऑप्शन दिखाई देगा। इसके बाद यहाँ पर कॉपी लिंक ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस पोस्ट के लिंक को कॉपी कर सकते हैं और किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। अब अगर आपने इस अकाउंट या पेज को अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड किया होगा तो इस तरह से यहाँ पर आपको रिमूव अकाउंट फ्रॉम फेवरेट्स का ऑप्शन दिखाई देगा, जिस पर क्लिक करके आप अपनी फेवरेट लिस्ट से इस अकाउंट को रिमूव कर सकते हैं। अगर आपने अपनी फेवरेट लिस्ट में इसे ऐड नहीं किया होगा तो यहाँ पर आपको ऐड अकाउंट टू फेवरेट्स का ऑप्शन दिखाई देगा, जिस पर क्लिक करके आप इस पोस्ट को शेयर करने वाले अकाउंट को अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। जितने भी अकाउंट्स को आप अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड करेंगे उनकी पोस्ट आपको अपनी news feed में सबसे ऊपर शो होगी। इसके बाद यहाँ पर आपको snooze account for thirty days का ऑप्शन शो होगा, जिस पर क्लिक करके आप इस अकाउंट की पोस्ट को अपनी news feed में तीस दिनों के लिए स्नूज कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अनफॉलो अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस अकाउंट को अनफॉलो भी कर सकते हैं और ब्लॉक ऑप्शन पर क्लिक करके इस अकाउंट को ब्लॉक भी कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर लास्ट में आपको मैनेज your feed का ऑप्शन भी दिखाई देगा, जिस पर क्लिक करके आप अपनी news feed settings को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए आपको इस अकाउंट की पोस्ट को 30 दिनों के लिए स्नूज करना है, 30 दिनों तक इस अकाउंट की कोई भी पोस्ट आप अपनी news feed में नहीं देखना चाहते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर आपको snooze account for thirty days option पर क्लिक करना है, जिसके बाद 30 दिनों के लिए ये अकाउंट स्नूज हो जाएगा। इस अकाउंट की कोई भी पोस्ट आपकी news feed में नहीं आएगी। हालांकि अगर आपसे गलती से हो गया है तो यहाँ पर अंडू ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने इस एक्शन को अंडू भी कर सकते हैं।
तो इस तरह से गाइस अपनी news feed में आप किसी भी पोस्ट को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अब अपने facebook अकाउंट की news feed settings को कस्टमाइज़ करने के लिए सबसे पहले आपको facebook की सेटिंग्स पेज को ओपन करना है। इसके बाद सेटिंग्स पेज में आपको प्रेफरेंसेस सेक्शन में news feed का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब news feed setting के अंदर ये चार ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। इनमें फेवरेट्स ऑप्शन पर क्लिक करके आप उन सभी अकाउंट्स को देख सकते हैं जिन्हें आपने अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड किया होगा। यहाँ पर जितने भी अकाउंट्स के सामने आपको थ्री हॉरिजॉन्टल डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे उन्हें आपने अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड किया हुआ है। इन सभी की शेयर की गई पोस्ट आपको अपनी news feed में हायर प्रायोरिटी में दिखाई देती हैं। अगर आप अपनी फेवरेट लिस्ट से किसी अकाउंट को रिमूव करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से ईजिली कर सकते हैं। इसके लिए आपको उस अकाउंट के सामने थ्री हॉरिजॉन्टल डॉट्स पर क्लिक करना है, जिसके बाद बॉटम साइड से एक पॉपअप ओपन होगा तो इसमें आपको रिमूव फ्रॉम फेवरेट्स ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो इस तरह से गाइस आप अपनी फेवरेट लिस्ट से किसी भी अकाउंट को रिमूव कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ और अकाउंट्स भी शो होंगे जो आपको facebook की तरफ से आपकी एक्टिविटी के बेस पर सजेस्ट किए होंगे। इनके सामने ऐड ऑप्शन पर क्लिक करके आप किसी भी अकाउंट को अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। फेवरेट्स के बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है स्नूज, इस पर क्लिक करके आप उन सभी अकाउंट्स को देख सकते हैं जिन्हें आपने स्नूज किया होगा। यहाँ पर स्नूज अकाउंट की ड्यूरेशन भी आपको दिखाई देगी, जिसे आपने आज के दिन स्नूज किया होगा उस अकाउंट में आपको थर्टी डेज लेफ्ट लिखा हुआ दिखाई देगा, यानी कि तीस दिनों के बाद वो अकाउंट अनस्नूज हो जाएगा। इसी तरह से अलग अलग दिनों में स्नूज किए गए अकाउंट्स की ड्यूरेशन आपको अलग अलग दिखाई देगी। अब अगर मान लीजिए आपको वापस किसी स्नूज किए गए अकाउंट को अनस्नूज करना है तो इसके लिए यहाँ पर आपको एंड स्नूज ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद इस अकाउंट की पोस्ट फिर से आपकी news feed में शो होना स्टार्ट हो जाएगी। इससे पहले आप जितने भी अकाउंट्स को स्नूज कर चुके हैं और उनकी स्नूजिंग ड्यूरेशन भी ख़त्म हो गई है, वो आपको यहाँ पर स्नूज अगेन सेक्शन में दिखाई देंगे, जिनके सामने स्नूज ऑप्शन पर क्लिक करके आप एक बार फिर से तीस दिनों के लिए इन अकाउंट्स को स्नूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अनफॉलो का ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप उन सभी अकाउंट्स को देख सकते हैं जिन्हें आपने facebook पर फॉलो किया होगा। अपनी सभी फॉलोइंग को आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब अगर मान लीजिए आपको अपने सभी फॉलो किए गए अकाउंट्स को अनफॉलो करना है, एक साथ एक बार में ही सभी फॉलोइंग को अनफॉलो करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर जितने भी अकाउंट्स दिखाई दे रहे हैं उन्हें वन बाय वन करके सेलेक्ट कर लेना है। सभी फॉलो किए गए अकाउंट्स को सेलेक्ट करने के बाद टॉप लेफ्ट कॉर्नर में आपको बैक ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। बैक आते ही आपकी सभी फॉलोइंग अनफॉलो हो जाएगी। अब अगर आप अनफॉलो ऑप्शन पर क्लिक करके इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी फॉलो किया गया अकाउंट दिखाई नहीं देगा। इसका मतलब है कि आपकी सभी फॉलोइंग अनफॉलो हो गई है। इस तरह से आप इंस्टेंटली अपनी सभी फॉलोइंग को अनफॉलो कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर आपको लास्ट में रिकनेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, जिस पर क्लिक करके आप उन सभी अकाउंट्स को देख सकते हैं जिन्हें आपने अभी तक अनफॉलो कर दिया है। यहाँ पर अनफॉलो किए गए सभी अकाउंट्स आपको शो हो जाएंगे। अब अगर मान लीजिए इनमें से कुछ अकाउंट्स को आप वापस फॉलो करना चाहते हैं, दोबारा से अपनी फॉलोइंग लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर आपको उन अकाउंट्स को सिलेक्ट कर लेना है जिन्हें आप फिर से फॉलो करना चाहते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आते ही सिलेक्टेड अकाउंट आपकी फॉलोइंग लिस्ट में ऐड हो जाएंगे। अब अगर आप यहाँ पर अनफॉलो ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दोबारा से फॉलो किए गए अकाउंट्स शो हो जाएंगे। अनफॉलो ऑप्शन पर क्लिक करके आपको जितने भी अकाउंट्स दिखाई देते हैं वो सभी आपकी फॉलोइंग होती है। तो इस तरह से गाइज आप facebook की news feed settings को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।